Hello guys, welcome to my channel, my name is Sachin and I hope you all are fine So dear boys and girls, आज आप लोग का एक अगस्त है और आज आप लोग का WBJ round 1 का result आउट हो जाएगा तो सबसे पहले आप सभी को all the best तो जिन बच्चों को round 1 में allotment मिला है, जिन बच्चों को नहीं मिला है, क्या करना है, क्या step by step में आप लोग को बताऊंगा क्या procedure है, तो make sure आप लोग इस वीडियो को सुरू से लेके last तक देखिएगा उससे पहले कुछ important updates के बाब में बात कर लेते हैं, तो जिन बच्चों को अच्छा rank नहीं आए, सपोज एवब 40,000, 50,000, 30,000 rank आया है और उन बच्चों को अच्छा college में अच्छा branch आईए होगा, तो आप लोग को panic नहीं होना है, आप भी admission ले सकते हो, जिसको आप लोग direct admission management के थूँ आप लोग admission ले सकते हो, जिसको आप लोग direct admission के भी नाम से जानते हो, तो आप लोग को easily इसमें admission मिल जाएगा, बस आप ल description box में आपको college inquiry का भी link मिल जाएगा, direct admission का भी link मिल जाएगा, तो direct admission को आप लोग form fill up कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि direct admission का form fill up के लिए तो आपको admission ही लेना है, आप inquiry भी कर सकते हो, कितना donation लग रहा है, कितना नहीं लग रहा है, और ये 100% share होगी, आपका 100% admission हो जाएगा, और व आप लोग को first round में किसी भी college में कोई branch मिला है, suppose heritage में आप लोग को CSC main मिल गया है, तो सबसे पहले आप लोग को seat allotment fee जो है 5000 पे करना पड़ेगा, जैसी आप लोग seat allotment fee करोगे 500 उसके बाद seat allotment later जो है, आप लोग download कर पाऊगे, तो उसको आप लोग डाउनलोड कर ले offline करना होगा, आप लोग college में जाकर, जो भी आप लोग को first allotment में college मिला है, वहाँ आपको जाकर document verification करना है, तो date एकदम याद रखना है, तो हम कान खोल कर सुन लो, एक तारीक से लिके 5 तारीक के अंदर में आप लोग को document verification करना है, प्रिवेज से में बहुत सारे ऐसे बच लेकि 5 अगस्त के बीच में आप लोग को जाकर document verification करना कर नहीं करोगे, तो seat आप लोग कैंसल हो जाएगा, ठीक है, एकदम lazy नहीं बनना है याँ ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं कि document verification में कौन कौन सा आप लोग को important documents आप लोग को लगेंगे, तो आप लोग को सबसे पह लगेगा, ठीक है, यह होगी, आप लोग का, अगर मैं फिर से repeat कर रहा हूँ, अगर आप लोग को बास admit card नहीं है, तो आप mark sheet, sorry, आप birth certificate को लेके जा सकते हो, उसके बाद आप लोग का WBJE का result लगेगा, आप लोग का rank card हो लगेगा, उसके बाद आप लोग का WBJE का admit card लग लगेगा, तो यह कुछ important documents है, इनको must carry करके लेके जाना, जो भी आप लोग का institute में, आप लोग का seat allot हुआ है, वहाँ आप लोग यह सब को लेकर जाना है, अब उसके बाद दूसरा step आता है, दूसरा question आता है, बच्चे पूछे कि भाईया, upgrade क्या होता है, fees क्या होता है, तो suppose आप लोग को first round में जो allotment हुआ है, अगर आप लोग को चाहते हो कि नहीं मैं second round में भी बैठना चाहता हूँ, अभी मैं इस seat से खूस नहीं हूँ, तो नहीं हो तो आप लोग क्या करना, yes upgrade करना है, और अगर आप लोग खूश हो कि नहीं मेरे को इसी branch में admission लेना है, म आप लोग को करना no upgrade, तो आप लोग को यह दोनों option कहां मिलेगा, website में मिलेगा, yes upgrade का no upgrade का, आप लोग को website में आप लोग को दोनों का मिल जाएगा option, तो अगर आप लोग को अप लोग को अप लोग को लेकर जाना है institute में, और वहां पे आप लोग को upgrade कर देना है, अगर गाट, seat आपलोग cancel नहीं होगा, ये मत सुछना कि seat आपलोग cancel हो जाए इसीट आपलोग को वही रहेगा, seat cancel नहीं होगा बस आपलोग second round में आप लोग एक बाद try मार होगे ठीक है, और जिन बच्चों का allotment नहीं हुआ है 1st round में, किसी भी कारण वर्स या तो वो अच्छा से counseling नहीं किया होंगे choice feeling या तो उनका rank बहुत ज़ादा होगा तो देखो किसी कारण words अगर आप लोग का allotment नहीं होए तो आप लोग कुछ अभी नहीं करना है आप लोग खुद से round 2 में चले जाओगे तो मैं फिट से repeat करना चाता हूँ जिन बच्चों का अच्छा rank नहीं है तो अगर आप भी उसी बच्चों में आते हो आपका rank अच्छा नहीं है किसी भी कारण words मैं या कोई reason का नाम ने ले रहा हूँ किसी भी कारण words आप लोग का rank अच्छा नहीं है और अगर आप भी चाहते हो कि मुझे top colleges जैसे कि I.E.M हो गया heritage हो गया टेक्नो हो गया सारी college में में आपको top branch चाहिए या core branch ही चाहिए तो मैं कैसी admission लोगा तो आप admission ले सकते हो जिसको आप लोग direct admission के नाम से भी जानते हो बस आपको क्या करना है direct admission का निचे form fill up करना है लेकिन उससे पहले अगर आपको college inquiry करना तो college inquiry करो हर एक बच्चे का लग-लग doubt होता है कोई भी doubt होता है हर एक बच्चे का लग-लग doubt होता है तो कोई भी doubt होता है तो आप लोग हमारे expert बैठे हुए जो आपका doubt solve करेंगे तो यह सारे चीज आपको free of cost में मिल रहा है पैसा नहीं कि doubt solve करने का मैं आपसे कुछ पैसा चार्ज कर रहा हूँ नहीं एकदम free of cost है और doubt को rise करो because आप लोग यहाँ पर चार साल time invest करोगे पैसा invest करोगे यहाँ सा आप लोग carrier बनेगा तो doubt को rise करो और सबसे important बात है कि यह जो document verification ना इसमें कुछ गलती मत करना ने तो seat आप लोग cancel हो जाएगा दूसरा एक से लेकर पांच जैसे के मैं पहली भी हो ला था कि कान खोल के सुन लो एक से लेकर पांच के बीच महीं आप लोग को document verification कराना है प्रिवेज से ने बहुत सारे से बच्चे थे जो date को cross कर दिये थे तो इस साल ये सम नहीं होना चाहिए ये इक से लेकर पांच के अंदर में आपको क्या करना document verification कराना है जिस भी college में आप लोग को alert हो है उस college में जाके document verification कराओ आप सभी को all the best form को ज़रूर fill up करना सारे form आप लोग को description box में मिल जाएंगे अब सभी को all the best अच्छे से preparation करो